Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? बहुत खुश होना चाहिए आपको इस वीडियो को देखकर कि आप अवध यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट हैं, मतलब कि कह सकते हैं राम मनोहर लोहिया अवध यूनिवर्सिटी अयोध्या में जो है, फैजाबाद जिसे बोलते हैं, लेकिन फैजाबाद का नाम बदलकर अयोध्या कर दिया गया है, है ना, अयोध्या नगरी, राम नगरी। हाँ, इसको देखेंगे सभी लोग, एक बार ध्यान से देखेंगे। मैं जो बोल रहा हूं आपको पता है, जो आपका 25 तारीख को पेपर होने वाला है। कब है बेटा? 25 मार्च को। 25 मार्च को आपका पेपर होने वाला है। इस पेपर में आप 85% प्लस लेने वाले हैं, 85% प्लस लाने वाले हो। समझ रहे हैं मेरी बात को? इस बात को नोट कर लो। कैसे लाओगे? पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, करो, उसके बाद बात करेंगे हम लोग। पहले चैनल को आप सब्सक्राइब करो, आपने नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो, फटाफट करो, जो भी नोटिफिकेशन आपको मिले, ठीक है, समझ रहे हैं? और लाइक कर दो एक बार वीडियो को, कमेंट में जो कहना है कह दो, कोई दिक्कत नहीं है यार, जो आपके दिल में आ रहा है, आपकी जो लाइनिंग है वो करो। लेकिन हाँ, जो बता रहा हूं ना, पेपर होने के बाद आप पीडीएफ को हमारे व्हाट्सएप नंबर पर सेंड करेंगे, जिसका व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आपको इसकी नोट्स डाउनलोड करना है ना, नोट्स, तो नोट्स का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप टेलीग्राम पर जाइए, आप टेलीग्राम पर जाएंगे और टेलीग्राम पर सारे लिंक दे रखे हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। पहले नोट्स को डाउनलोड करना है तो टेलीग्राम पर जाना पड़ेगा, और टेलीग्राम पर जैसे ही टच करेंगे तो सारे नोट्स मिल जाएंगे। और या फिर हमें व्हाट्सएप मैसेज कर दीजिए, मैसेज पर आपको सारे नोट्स भी लिंक दे दिए जाएंगे। ये बड़ी खुशखबरी है आपके लिए। अब स्टार्टिंग करते हैं कि 2022 में जो आपका पेपर हो रहा है, 25 मार्च को हिस्ट्री का पेपर है। अब हिस्ट्री के BA फर्स्ट फर्स्ट ईयर की बात करने वाला हूं, फर्स्ट ईयर की, फर्स्ट सेमेस्टर की, ठीक है। तो उसमें आपके लिए क्या क्या इंपोर्टेंट है याद रखो। स्कीम आपकी आ चुकी है, आपको पता है पेपर चल रहा है, 14 मार्च से स्टार्टिंग हो गए आपके पेपर। तो जो जो पेपर हो चुके हैं उनके लिए बढ़िया है, और उन्होंने जिन्हें पढ़ाई की होगी अच्छे से तो वो अच्छे नंबर से पास होंगे। मैं आपसे बोल रहा हूँ, मेहनत करने से ही सब कुछ होता है, इस बात को भी आपको ध्यान रखना है। चलो अब देखो, यहाँ लॉक करो फटाफट। आपके पास बुक, नोट्स, गेस पेपर जो भी है उससे पढ़ाई कर सकते हो। हमारे नोट्स लेना चाहते हो तो आप हमारे नोट्स भी ले सकते हो, जिसमें शॉर्ट ट्रिक से दे रखा होगा, और बाकी हमारी वीडियो प्रोवाइड हो रही है, आप देख सकते हैं। अब यहां देखो, इतिहास का अर्थ क्या होता है, इतिहास का अर्थ क्या होता है, देखो इतिहास का अर्थ क्या होता है, क्षेत्र महत्व, उनके स्रोतों के बारे में देखेंगे। यहां गया बोला गया है प्राचीन भारत में, प्राचीन भारत में वर्ण व्यवस्था की जो कह सकते हैं उद्भव और विकास कैसे हुआ, इसको देखेंगे। बोला गया है कि प्राचीन भारत में वर्ण व्यवस्था को के उद्भव, मतलब किस प्रकार से उद्भव हुआ है और उसका किस प्रकार से विकास हुआ है, इस दोनों को आप नोट करेंगे अच्छे तरीके से, ठीक है। अब यहां बोला गया है प्राचीन काल में व्यापार, प्राचीन काल में व्यापार कैसा चलता था, और यहां बोला गया है सिंधु घाटी की विशेषताएं क्या क्या रही हैं। सिंधु घाटी की विशेषताओं पर आप टिक कर लीजिए, ये आपके लिए काफी इंपोर्टेंट रहने वाला है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यहां देखिए, आप जानते हैं ऋग्वैदिक काल में आर्यों की सामाजिक एवं धार्मिक स्थिति कैसी थी। जो ऋग्वैदिक काल था उसमें जो आर्य थे, आर्यों की सामाजिक और धार्मिक नीति जो थी, सोच समझ में कैसे कैसे करते थे, उनके बारे में आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। और वही बात की जाए उत्तर वैदिक काल में सामाजिक और धार्मिक अवस्थाएं कैसी थी, कैसे पोजीशन में रहा करते थे उत्तर वैदिक काल में, वो आपको देखना है। अब आपने ये देखा होगा कि जो मौर्य थे, जिसे हम चंद्रगुप्त मौर्य भी कहते हैं, तो देखो मौर्य की उत्पत्ति, कार्य और चंद्रगुप्त मौर्य का जीवन बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। चंद्रगुप्त जो है मौर्य जी का जीवन बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है। और मौर्य सम्राट, जो मौर्य सम्राट थे चंद्रगुप्त मौर्य, उसका पतन, पतन का मतलब होता है समाप्त, मतलब कि उनका हारने का कारण क्या था, किस तरीके से वो लोग हारे थे, समझ रहे हैं आप। ये क्वेश्चन को आप नोट करेंगे। उसके बाद में आ जाता है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रशासन और उसकी विशेषताओं के बारे में, ठीक है। ये आप देखेंगे मौर्य, जो मौर्य था, मौर्य प्रशासन के बारे में देखना है। यहाँ अशोक के बारे में तो आप जानते होंगे, अशोक के थंब पर टिप्पणी लिखी है, उनकी सीमाएं, बहुत ये मोस्ट इंपोर्टेंट है थंब वाला, ठीक है। और आप जानते हैं जो बौद्ध धर्म का प्रचार, बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार के बारे में भी आप याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको भी लॉक करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसको एक बार देखेंगे सभी लोग। गुप्त काल वाला देख लीजिए, यहाँ नीचे करते हैं थोड़ा सा। देखिए गुप्त कौन थे, देखो देखिएगा, गुप्त कौन थे और गुप्त वंश के बारे में, स्रोत उनके वर्ण, उनके पतन होने के कारण, मतलब पतन का मतलब हारने का कारण, ठीक है। यहाँ चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त हम ऊपर पढ़े हैं, अब पढ़ेंगे हम समुद्रगुप्त, समुद्रगुप्त, ठीक है। चंद्रगुप्त ऊपर पढ़ चुके हैं, अब यह पढ़ेंगे हम क्या है समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त के जीवन, उनकी सफलताओं के बारे में हम याद करेंगे। उसके बारे में है चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय को हम विक्रमादित्य के नाम से भी जानते थे, उनके जीवन व्रत के बारे में आप याद करेंगे, मतलब जीवन आ, कैसा कैसा हुआ था उनका, क्या क्या उन्होंने किया था वो उसके बारे में, ठीक है। अब यहाँ देखिए हर्षवर्धन के बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा, हर्षवर्धन का वर्णन आपको कर देना है, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। होंग सॉन्ग कौन थे इसके बारे में आप देखेंगे, होंग सॉन्ग हर्षवर्धन के राजकाल में आए थे, उसके बारे में आपको याद करना है। हर्ष के प्राथमिक जीवन पर प्रकाश डाला, मतलब हर्षवर्धन के प्राथमिक जीवन पर प्रकाश डालिए, इस तरीके से क्वेश्चन बनेगा आपका, ठीक है। तो इन क्वेश्चनों को आप पढ़ लिखे पढ़ के जाइएगा। और मैं आपसे वादा करता हूं, यहां से देखो टॉपर बनना है ना, थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी यार, ये इसमें कुछ गलत नहीं है, समझ रहे हैं। टॉपर बनना है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी, थोड़ी मेहनत करो। इन क्वेश्चनों को आपको बस एक बार पढ़ लेना, बना बना के करके आ जाओगे। यदि क्वेश्चन आ जाता है तो छोड़ के मत आना, मैं यही बोलूंगा तुमसे, ठीक है। रिटन एग्जाम का यही फायदा होता है। यहाँ कह रहा है राजपूतों की उत्पत्ति कैसे हुई थी, ठीक है। और देखो यहाँ कह रहा है समांग सामंतवाद क्या होता है, उनकी विशेषता, उनकी पतन होने के कारण क्या होते हैं, ये आप देखेंगे। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है हिंदू के, ये वाला हिंदू वाला देखो, हिंदू धर्म के कितने तरह के संस्कार होते हैं उनका वर्णन करो, ये मोस्ट इंपोर्टेंट पे टिक लगा लेना। उसके बाद में है महमूद जो गजनबी थे उनके आक्रमण कर आक्रमण का कारण क्या था और उसका प्रभाव क्या पड़ा, ठीक है, ये आप देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है मोहम्मद गौरी के आक्रमण के समय भारत की राजनीतिक दशा क्या थी। जब मोहम्मद गौरी ने भारत पर आक्रमण किया था तब हमारे भारत की जो राजनीतिक दिशा थी या फिर दशा थी, जो किस तरीके से रहते थे, तो वो आपको बताना है। राजनीतिक किस तरीके से सोचते थे वो आपको बताना है, कैसी दशा थी। उसके बाद में आता है हड़प्पा सभ्यता की विदेशी व्यापार के संबंध में वर्णन करना, ये देख लेना। आश्रम व्यवस्था क्या होती है, सिंधु सभ्यता के विनाश और निर्माण होने की प्रक्रिया सिंधु सभ्यता थी, उसका विनाश कैसे हुआ, उसका निर्माण कैसे हुआ था, आप ये दोनों याद करेंगे, ठीक है। कलिंग का जो युद्ध था ये मोस्ट पे लगा देना, ठीक है। मैग्नेथीज क्या होती है और कुमार गुप्त का निबंध आपको देख लेना है, कुमार गुप्त पर एक निबंध आपसे पूछ लेता है, ठीक है। और यहाँ आपसे पूछ लेता है, ये क्वेश्चन देखिएगा, बस लास्ट क्वेश्चन है ये, ज्यादा नहीं है, मैं बाकी सारे करा चुका हूँ। ये देखो इकोनॉमिक्स का मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और गुजरात के चालुक्य स्थापना, इसको छोड़ देना, ऊपर ऊपर को पढ़ लो। ये थे 2022 में आने वाले क्वेश्चन, आप इन क्वेश्चनों को याद करके 85% प्लस लाएंगे। और आपसे वादा करता हूं ये था 25 मार्च को आने वाले कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपने याद किए होंगे। तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, और नहीं किया है ना तो समझ लेना मैं आपसे बोल रहा हूं कि यहां से बाहर कुछ नहीं आने वाला है। अब थोड़ी सी यार इतनी भी तो हेल्प कर रहा हूं, तो इतना तो बनता है कि आप चैनल को एक बार सब्सक्राइब करेंगे और अपने दोस्तों फैमिली सभी को बताएंगे कि यार Paper Hacker को सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली आपको बढ़ाना है, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब, एक वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो यार, इतना तो बनता है, तो थोड़ा मोटिवेशन मिलता है कि हाँ यार हमने जो बताया, जो कंटेंट दिया वो बहुत अच्छा दिया। और आप एक बार पेपर जैसे ही हो जाए मुझे उसका पीडीएफ भेज देना ताकि आपको प्रूफ हो जाए कि जो मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ वो सारे इंपॉर्टेंट हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.